गुड बार्डिंग, आप सभी का एस चनल पर पुनाई पर बहुत बहुत स्वाज़त हैं आज हम लोग जानेंगे कि जब कोई किसी को मकान देते हैं किराये पर तो किस-किस बात का दियान दखना चाहिए और ये भी जानेंगे क्या किरायादार मकान मालिक बन सकता है अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपके उप्योग से सम्मंदित ही हम वीडियो लाते रहते हैं आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपका और मेरा साथ बने रहे हैं दोस्तों अभी बर्तमान में देखा जाए तो जितने भी सहर हैं जितने भी नगर हैं जितने भी महानगर हैं उसमें ज्यादा से ज्यादा तरह के लोग वैसे होते हैं जो किसी के माकान में भारे लेकर रहते हैं और उस सहर का जो नियम होता है इस से सम्मंदित जो कानून बना हुआ है वो परतिक राज में अलग-अलग है तो आप जिस भी एस्टेट से बिलोग करते हैं उसका एक अपना प्रोसेस होगा लेकिन एक कॉमन प्रोसेस जो है वो मैं आपको बताओं कि जब कभी आप किसी को देते हैं तो सबसे पहली बार तो आप चीर परिचित आदमी को ही दे तो यह कोई ज़रूरी नहीं है कि चीर परिचित आदमी ही आप से किराया लेने के लिए आए तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि चीर परिचित आदमी के रिफरेंस पर कोई तीसरा आदमी आता है आपके पास माकान भारा लेने के लिए या कोई भी प्रोपर्टी आप देते हैं ठीक है तो उसका पुलीस भरिफिकेशन कराना जरूरी है और अगर ऐसा आप कराते हैं इसका फियूचर में आपको फाइदा मिलेगा जब पुलीस भरिफिकेशन हो जाएगी तो उनके सत्यता का पहचान आपको मिल जाएगा उसके बाद उसका जो पेपर है पेपर आप लेते हैं फिर एक किराया नमा बनाते हैं किराया नमा बनाने में सबसे बरी ध्यान देने की बात ये होती है कि उसको आप 11 महिना के लिए ही बनाएं अगर आप एक साल के लिए बनाते हैं तो निबंधन पदाधिकारी यानि रइस्टरान के ओफिस में जाके इसको रइस्टर्ड यानि निबंधित करना सुनिश्टिप करें और यही कारण है कि ज़्यादातर एग्रिमेंट जो बनता है एकरार नामा जो बनता है वो 11 मंद के लिए ही बनता है तो 11 मंद से अगर ज़्यादा यानि एक साल या फिर एक साल से ज़्यादा का आप बनबा रहे हैं तो इस बात को सुनिश्टिप की जाए कि उसका निबंधन किया जाए और निबंधन से सम्मधित जो जानकारी है वो किसी भी एड्वोकित के माध्यम से आप रेइस्टार ओफिस में जाएंगे या फिर स्वेंग भी जाएंगे तो आपको इजी वे में ये चीज पॉसिबल है और ये आप कर सकते हैं दूसरी बार कभी कभी हम लोग क्या करते हैं कि इकराया नामा में वो सारी चीज को मेंसर नहीं करते हैं जो आप मकान के साथ उनको दे रहे हैं सबूज किजिए फरनिचर दे रहे हैं या फिर जो भी चीज दे रहे हैं उसका एक फोटोग्राप बनाएं और फोटोग्राप का प्रिंट आउट निकालके उस किराया नामा का एक पार्ट बनाएं और उस पे दोनों पार्टी सिगनेचर करें पलस निसान दें यह दोनों ची यहां जो ही एशा करते हैं कि किरायादार के ही नाम से बिजली का कनेक्ष्ण फाणी का कनेक्ष्ण इत्यादी ले लिते है उसको बोलते हैं ले लेने के लिए जależ्विन के गलत हैं इस चीज चलाद को खोब मित लि 물li करनем से बिसली नाम से फिर खार पाने कनेक्ष्ण आपको फ्यूचर में दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है दूसरी बात जब कभी आप इकरार नमा बनाते हैं उसमें डेट का मेंसन करना बहुत जोरी है उसमें डेट को मेंसन कर दीजिए जब आपका समय सिमा समाप्त होता है तो उससे 30 दिन पहले उसको नोटीज देनी चाह है एक साल के लिए बढ़ाना चाहते हैं दो साल के लिए बढ़ाना चाहते हैं या पिर 11 मैना के लिए बढ़ाना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस यह है कि आप किराया नामा तो बनाएं लेकिन उस आदमी के नाम से नहीं बना के उसके बीबी बच्चा या किसी उसी आदमी के दूसरे परसन के नाम से इसको आपको रोटेट करें इसका भी फायदा आपको मिलेगा कहने क्या मतलब हुआ A B C A पती है B पतनी है C उनके बच्चे हैं अगर A के नाम से आपने 11 महिना का किराया नामा उनको बना दिया है तो इस बार जो बनाएंगे आप तो B के नाम से बनाईए C के नाम से बनाईए यानि A को continue करके नहीं चल भाए होता क्या है कभी कभी जब आप रूम खाली करवाने के लिए आप अपने मकान को खाली करवाने के लिए कहते हैं तो अनेकानेक समस्याओं को दिखाते हुए वो नहीं करते हैं अंतताह मामला जब कोड जाता है तो कोड में भी अपनी समस्या को दिखा के एस्टे ओर्डर ले लेते हैं जिससे माकान बाली बहुत बड़े मुसीबत जैसा महसूज करने लगते हैं अब मैं आपको एक चीज और बता दूँ कि ऐसा कहा जाता है या फिर सब्गों के पास कन्फ्यूजन है कि एक लंबे समय तक अगर कोई किरायादार किसी माकान में रहता है उस मतकान में उसका सेर बन जाता है यानि वो माकान मालिक बन जाता है मैं आपको बता दूँ कानुन के किसी भी किताब में इस चीज का मेंसर नहीं किया गया है कि किरायादार मालिक बन जाए इस confusion में आप नहीं रहें ऐसा इसलिए कहा जाता है कि माल ले जाए कोई आदमी आपके माकान मेरा रहा है और आप उनको बोलते हैं कि आप मेरा माकान खाली कर दो और उनके बच्चे की परिक्षा चल रही होती है तो वो कोट जाके stay order ले सकता है कि अभी अगर हम खाली करेंगे तो मेरे बच्चे के education पर इसका effect परेगा ऐसा हजारो एक्जामपल एवलेबल है और जिसके लिए कोट भी stay order दे सकती है तो इस जो भी चीज term and condition है तो किराया नमा बनाने में अगर आप इस बात का धियान रखते हैं तो इस इस्तिती का सामना आपको नहीं करना परेगा इसे संबने जो भी query हो आपका जो भी मन में question उठें आप हमसे बेज हिजक comment के मार्द हमसे पूछ सकते हैं हम आपके सेवा में सदेब तत पर रहेंगे धन्यवाद फिर मिलते हैं next topic पर